हम सब नहीं सोचा के असेमली के सब प्रेटफॉर्म है बच्चों के लिए और सबके लिए सीखने का के सब प्रेटफॉर्म है जहां बच्चों के बात को कह पाते हैं बिना किसी हिच की चाहट ले साथ में और लिसनिंग से भी जुड़ा हुआ है कि हम दूसरों की बात को कितना तबस्दों दिर पाते हैं कितना उनकों सुन पाते हैं उनके किसी जानकारि ले पाते हैं और अपने किसी भी अनुववक्तों को कितनाığı free expression के साथ में express कर पाते हैं और ऐसी कौन सी चीज है जो हम क्लास्रूम से हटकर वहां करना चाहते हैं, ताकि जिनकी जो शुरुवात हो, पेहत को शुरुमा हो, हमारा होड़ा दिन बुरा अच्छे से बस्ते से निकले हैं, इसी सोच को लेकर हम थोड़ा आगे बड़े तो हमने यह सोचा कि जब हम यह च अच्छे सदस्य होते हैं और टीचर हम सारे टीचर होते हैं, तो उन सबने मिलकर हमने यह देखा कि इसमें कहानी भी आनी चाहिए, काहनी भी होनी चाहिए, भी बादन पीत भी होनी चाहिए, पर और क्या होना चीए ऐसा, ताकि सब बच्चों को मोगा मिले खुश करने का, तो हमने सोचा कुछ जानकारी खटी करने के शूर्ती होने चीए, और बच्चों के एसा खुला मन्च होना चीए, कहने सुनने के लिए थोड़ा से बंदिश नहीं होनी चीए कि इसा का परोस दिया चाहिए और बच्चे करने लग जाए, ऐसा खुला पर होना चीए जिसे ब चलती है, उसको भी उन्होंने डिजाइन किया है, रूप मिलकर, टिछर्स मिलकर, कि सोंबार को बच्चे क्या करेंगे, मंगरवार को क्या करेंगे, और यहां चली बातर, उसमें जो मुख्य रूप से जुणा है, अब इता हैं बच्चों की जो बच्चे कुछ लिखते हैं, स किसको देखकर वो सोचने लगता है कि ऐसा क्यों हुआ, किसी चीज को देखकर बहुत से अनुभा होते हैं बच्चों के पास, कुछ है जो वो फील करते हैं, चाहे वो मिल्भाव से रिलेटेड हो, लिंक से रिलेटेड हो, किसी से भी, और उनको उन्होंने महसोस किया, तो साथ है कि कोई ऐसा मन चमिले उन्हें प्रस्तूत करने का जहां पर फुलकर अपनी मात लग सकते हैं, तो ऐसे भी कुछ अनुभाव को आशेर सकते हैं, तो हमने सोम बार को यह सोचा है, तै किया है, कि बच्चे अभिवादन कीत करेंगे, और जीचर स्विश में शामिल हों और नाटक करेंगे, उसकी बाद गुरुवार को पुरा इंगलिष टे होगा, इंगलिष में ही खुशब्द भोलेंगे, इंगलिष में सैंटेस भोलेंगे, और कुछ भी भोले पर वो इंगलिष में ही पिजन करेंगे, चाहे हो टीचर हो, चाहे स्टूरेंट हो, और फ्रा जो खुद करते हैं, कुमार से बात्चीत करे आए पोई कि साथ भारत हमारे पास है, या फिर एक लोक अथा का हमारे पास में है कि गाउंसे कुछ भू करके लाए हैं और और यहां पर जायती है। या अपने बुजर्गों से पूछ कराएंगे हमारे बबोर गाउं कैसे बबोर गाउं का नाव बबोर पड़ा है इस तरह कि कि जो भी है गाउं से संबन देत उनकी जो भी प्लोग है वो स्थास जिससे लिए उन्होंने करें उसको शोज बना करेंजेटर वो उन्होंने डेमो की दोग पर वहां पर करा तो ऐसा वो शुखरवात की दिन करना चाह रहे हैं एक लोगल रिसोर्स पर्षन को लेकर कोई जानकारी बच्चों को दिल जाए जैसे मादी जी कोई व्यक्ति आये आएं यहां पर अभी हमने चल रहा है हमारा स्काउट गाइड का पर जैसे स्काउट गैट है, पुलिस है, कोई कर्मी है, जो कार्विरत है किसी से, इस तरीकी की कुछ हमने सोचा है कि करने के लिए, तो वो सारे इंट्रिक्रेशन है, सारे और सब्सेक्स का जानकारी होगा, कि हम किसी एक मंच जैसा दे पाएं बच्चो को चाहां हो जानकारी कर सकें, और खुद भी अपनी जानकारी को हमारे साथ शेर करें, उसके लिए हमने उन्हें एसामली में पास से 10 मिरिट का एक समय दिया है, खुला मंच जैसे का है, उस खुले मंच में वो सब्ता के अन्ध में टॉपिक्स डिसाइड करते हैं बच्चे ली, और वो अगले शुआत मंडे से ही शुरू हो जाता है, बच्चे की चॉइस होती है, वो बच्चा को धांट्रेस करके हमें बताता है कि हम इन्हें टॉपिक्स पर कुछ बोलना चाहते हैं, उसका शुद बताता है कि उन्होंने वो टीबी से देखा है, किसी सर्या दिल्दी से जानकारी ली लिए हम बताते को तयार है, तो बताते हैं शेयर करते हैं, अभी हमारा सफर ये से ही चल रहा है, आगे हम और करते रहेंगे जो कि इसमें करने की जुरत हो की, बस